ओके, तो मतलब ये वाला जो चेंज है वो हमेशा के लिए ही हो चुका है। सर्वाइवर सीरीज का इस बार का लोगो अगर आप इसके ऊपर ध्यान दोगे तो पिछले साल तक इसमें ये रेड एंड ब्लू वाली थीम रखते थे, क्योंकि वो सर्वाइवर सीरीज का एंगल हुआ करता था पिछले कुछ सालों में, हम वॉर गेम से पहले देखें। लेकिन अब डब्ल्यू डब्ल्यू ने इसको हमेशा के लिए चेंज कर दिया, क्योंकि अब सर्वाइवर सीरीज के इस लोगो में ऐसी आपको कोई भी थीम नहीं दिख रही। तो इसका मतलब वो रॉ वर्सेस स्मैकडाउन का जो कॉन्सेप्ट है वो ही खत्म हो चुका है। एक ट्वीट किया था वैसे मैंने कि वॉर गेम्स अच्छा है, लेकिन रॉ और स्मैकडाउन को अगर अच्छे से बिल्ड किया जाए तो कितना ज्यादा वो मस्त लगता है। वरना लास्ट के सालों में तो कुछ ऐसे ही लग रहा था कि बस रॉ स्मैकडाउन करना है सर्वाइवर सीरीज के लिए, तो बिना किसी चीज के उसको वो तभी कर देते और पूरे साल भर कोई रॉ स्मैकडाउन के बारे में एक दूसरे के अगेंस्ट होने के बारे में बात ही नहीं करता था। बट ठीक है, वॉर गेम्स अभी जिस हिसाब से ट्रिपल एच चला रहे हैं चला रहे हैं, काम तो बेटर ही है। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Episode number 500 of Voice of Wrestling. और आज NXT में एक कुछ धमाका हो चुका है। धमाका कुछ ऐसा है कि भाई Bloodline ने आके NXT को इन्वेड कर दिया। तो स्ट्रीट प्रॉफिट्स और नेथन फ्रेजर और एक्सियोम का मैच चल रहा था टैग टीम चैंपियनशिप के लिए, NXT tag team championship का यहाँ पे सीन चल रहा था। एंड में आके Bloodline ने धो दिया बिल्कुल बुरी तरीके से। टामा टोंगा, टोंगा लोआ और जेकब फाटू आते हैं। जेकब फाटू तो भाई आज मतलब तीनों Bloodline के जो बंदे ना बिल्कुल वो ब्लैक पैंट्स के अंदर बड़े कूल लग रहे थे। सोलो सिकोवा नहीं थे यहाँ पे। अभी मुझे पता है आपके दिमाग में बहुत सारी कंफ्यूजन आनी शुरू शुरू हो चुकी होगी कि भाई ये क्या चल रहा है, ये Bloodline कहाँ से NXT में आ गई है, ये NXT tag team championship को भी अब क्या चेस करने वाले हैं। तो उससे पहले किसी भी चीज़ के ऊपर आए मैं आपको बता देता हूँ कि ये हुआ क्यों है। हुआ इसलिए है, यह by orders by the orders of tribal chief, यानी कि उनके ट्राइबल चीफ सोलो सिकोवा। ये एक वीडियो भी है, फोटो के थ्रू मैं आपको दिखा दूंगा। यहाँ पे टामा टोंगा टोंगा टामा टोंगा तो वो अपना जो कचर कचर है वो भी कर रहे थे, और साथ में लाइन में उन्होंने बोली जेकब फाटो गुस्से में है, थोड़ा हमको टोंगा लोआ का भी कंटेंट मिलता है यहाँ से। तो वो बता रहे थे कि उन्होंने ट्राइबल चीफ के ऑर्डर्स पर ये सारे काम किए हैं। तो NXT में आज ही आना सरप्राइजिंग रहा वैसे। और इस चीज़ का लिंक ROMAN REIGNS से भी है, जो Bloodline की स्टोरी अब हमको दिखने वाली है, इसके होने की बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। उसके लिए आप इस वीडियो के साथ चिपके रहना भाई बिल्कुल। और देखो वीडियो देखते हो, 500 एपिसोड है तो आज उसके लिए आप लाइक भी कर सकते हो। बाकी जेकब फाटो का रिएक्शन आप देख सकते हो यहाँ पे, उन्होंने वो जो ट्वीट है डब्ल्यू डब्ल्यू का उसी को कोट करते हुए I love you solo लिखा है, मतलब क्लियरली वो बता रहे थे। और पता लोगों ने ये भी कहा कि आज जब Bloodline बिना सोलो सिकोवा के दिखी, ये मैं देख रहा था इसी ट्वीट के नीचे आपको कमेंट्स दिख जाएंगे कि जो ये फैक्शन है वो बढ़िया फील हो रही है Bloodline की। शायद सोलो सिकोवा के होने की वजह से सोलो सिकोवा सबको ही घेर लेते हैं, तो फिर सोलो सिकोवा जैसे फील होते हैं वैसे पूरी Bloodline फील होती है। लेकिन आज इनको अलग से शाइन होने का मौका मिला। अब मैं ये तो नहीं कहूंगा कि सोलो सिकोवा के होने की वजह से कुछ बेकार होता है, क्योंकि भाई सोलो सिकोवा ही नहीं होते तो फिर ये Bloodline bad Bloodline वाली कहानी कहाँ से शुरू होती, कौन ही फिर सीरियसली लेने वाला था। जेकब फाटो, टामा टोंगा, टोंगा लोआ को वो स्टोरी की वजह से भी लोग सीरियस लेते हैं, समझ रहे हैं। वैसे जेकब फाटो हैं ऐसे कि उनको अकेले में भी कोई सीरियसली ले सकता है, बट ये लोगों का ओपिनियन है इसके ऊपर। आप क्या सोचते हो इसके बारे में? एंड यहाँ पे आप जेकब फाटो का एक ट्वीट भी देख सकते हो जो अपने भैया Zilla Fatu Bloodline के ही, इनके आपको पता बहुत बड़ा खानदान, उनके साथ फोटो पोस्ट की है। रूमर तुमने बहुत सुने, Zilla Fatu भी आ सकते हैं, अभी वैसे उसमें लग रहा है टाइम है, बट फिलहाल के लिए फोटो से ही काम चला लो। बटिस्टा भी रिसेंटली अपनी मूवी को प्रमोट कर रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ों के बारे में उन्होंने डिस्कस किया। वो जो मैं एक बात बता रहा था कि कैसे Twitter पर एक वो फोटो बहुत वायरल हो रही थी जहाँ पे बटिस्टा के बारे में लोग बोल रहे हैं कि भाई ये बंदा कैसे बहुत तगड़ा दिखा करता था, बहुत पतला हो गया। बटिस्टा ने उस चीज़ को एड्रेस किया, कहते हैं अब मैं 240 पाउंड्स का हूँ और मैं अपनी लाइफ का सबसे बेस्ट महसूस कर रहा हूँ इस समय, और अगर अभी भी तुम मेरे सामने आके खड़े हो गए तो ऐसा नहीं है कि मैं कोई हल्का बंदा हूँ, मैं अभी भी बहुत तगड़ा हूँ, लेकिन क्योंकि मैं पहले कुछ ज़्यादा ही तगड़ा था उस वजह से लोग अब इस तरीके कंपैरिजन करते हैं। लेकिन अपने हॉलीवुड करियर के लिए वो बोलते हैं बहुत बढ़िया है, क्योंकि जब मैं हमेशा किसी एक्टर के साथ जो मेरा साथ में जो उनकी जो पूरी कास्ट होती है उनके साथ खड़ा रहता था एक्टिंग रोल में, तो बड़ा अलग लगता था, बहुत ही मेरे काम से अलग होकर मेरी फिजिक के ऊपर ही लोगों की ज़्यादा आई बॉल्स जाती थी। सोचो क्या बंदा बोल रहा है, इतनी तगड़ी फिजिक है उसकी। बट फिर वो कहते हैं कि अब थोड़ा सा बाकी अपने एक्टर्स के साथ भी इस वाली फिजिक के साथ वो थोड़ा बेटर दिखते हैं जब सिनेमा की बात होती है। तो ये बटिस्टा का कहना था, कहते हैं भाई लोगों ने सवाल ही उठा दिया मेरी हेल्थ को लेकर, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, मैं बहुत बढ़िया फील कर रहा हूँ। तो बटिस्टा ने क्लैरिफिकेशन दे दिया इस पर अच्छे से। अरे ये बड़ा सही कोइंसिडेंस हो गया भाई, 500 वही एपिसोड हमारा Voice Of Wrestling का, और PWI जो कि हर साल अपनी टॉप 500 रेसलर्स की लिस्ट निकालते हैं पूरे प्रोफेशनल रेसलिंग से, वो आ चुकी है। 10 तो आप यहाँ पे सारे देख सकते हो, ऑब्वियसली नंबर 1 पर Cody Rhodes ही आना था, सेकंड नंबर पे स्वर्व हैं जिन्होंने सच में बहुत तगड़ा काम किया, Will Ospreay, Seth Rollins number 4 पर हैं, टेट्सुया नाइटो भी हैं स्पॉट नंबर 6 पर, MJF, John Moxley, Gunther और नंबर 10 पर मिस्टिको हैं, अगर मैं इस, इस नाम को सही से प्रोनाउंस कर रहा हूँ। Drew McIntyre नंबर 13 पर है। ये देख के मुझे थोड़ा सा ऐसा लगा कि भाई वो बंदा शायद टॉप 10 में हो सकता था। बाकी इस पूरी लिस्ट में ROMAN REIGNS का नेम कहीं पर भी नहीं है, क्योंकि वो कंसिडर करते हैं, मतलब उनके अलग अलग वो होते हैं कि भाई के फेब में ध्यान में रखते हुए कि किसने कितनी चैंपियनशिप जीती, किसका क्या विन लॉस रिकॉर्ड है, तो फिर उस हिसाब से इसको बनाते हैं। बाकी इतना ज़्यादा मैं नहीं स्ट्रेस देता भाई किसी की लिस्ट के ऊपर किसने क्या बोल दिया फिर क्या नहीं, मुझे जो पसंद आ रही है वो चीज़ है, बाकी ये तो निकालते रहते हैं। बट हाँ, डब्ल्यू डब्ल्यू भी इसको एक्नॉलेज करती है, एक्नॉलेज करती है तो इसलिए बता दिया। CM Punk को ब्रेसलेट देने वाली महिला, जिनके बारे में मैंने आपसे कल शाम वाली वीडियो में भी बात करी थी, जो चैनल पर दूसरी वीडियो थी, भाई इनके और ड्रू मैकेंटायर के बीच जो विवाद है वो Twitter पर रुकने का नाम नहीं ले रहा। ड्रू मैकेंटायर ने कैसे उनको तगड़ा वाला जवाब दिया है। सबसे पहले तो कल शाम वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि उन्होंने बोला था कि कैसे अगर डब्ल्यू डब्ल्यू एक बार हमें बता तो देते कि यार हमारा ब्रेसलेट वो बेचने जो हमने दिया था, तो उसी वाले ट्वीट को रिप्लाई किया ड्रू मैकेंटायर ने। कहते हैं कि ये तुम्हारा रोना धोना फिर से शुरू हो चुका है और इसमें कोई हैरानी की बात भी नहीं है कि CM Punk तुम्हारा हीरो क्यों है, क्योंकि वो बता क्योंकि ड्रू मैकेंटायर का मानना है कि CM Punk भी बहुत रोना धोना करता है। और भाई उस विक्टोरिया ने, उस महिला ने, उस लड़की ने जवाब दिया है ड्रू मैकेंटायर को, और जिस हिसाब से उनको रिएक्शन या फिर लाइक्स रीट्वीट्स मिले हैं ड्रू मैकेंटायर के कंपैरिजन में ज्यादा तो नहीं है, लेकिन फिर भी भाई ड्रू मैकेंटायर एक सुपरस्टार, उस हिसाब से बहुत अच्छा रिप्लाई था। वो कहते हैं यार तुम कैसी कैसी बातें करो रोने धोने वाली, तुम्हारी एज मेरे से डबल है लेकिन हरकतें तुम्हारी ऐसी जैसे कि तुम तुम मेरी उम्र के आधे हो। तो ऐसा करके फिर ये जो है इनके बीच में शुरू हो गया। ड्रू मैकेंटायर ने पहले भी कोट करके ऐसे रिप्लाई किया हुआ है। तो विक्टोरिया विक्टोरिया को भी वैसे काफ़ी अच्छी अटेंशन मिली है और ऑब्वियसली वो उस ब्रेसलेट अगर उन्होंने गिफ्ट ना दिया होता तो कभी ये ब्रेसलेट वाली स्टोरी भी शुरू नहीं होती। तो ड्रू का तो सोशल मीडिया पे अलग ही चल रहा है, वो अवार्ड सही मिला सोशल मीडिया वाला जो ड्रू के पास है। अगले हफ्ते के एनएक्सटी के एपिसोड के लिए सीएम पंक एक स्पेशल अनाउंसमेंट करने वाले हैं। इस चीज़ को डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऑफिशियल कर दिया। आज जूलिया का भी मैच था तो उसकी जो पोस्ट करी ना डब्ल्यू डब्ल्यू ने, उसके नीचे सीएम पंक रिप्लाई करते हुए लिखते हैं कि भाई मेरे पास एक आइडिया है। एवा रेन को वो बोलते हैं जो कि वहाँ पर इस समय जनरल मैनेजर का रोल प्ले कर रही है, तो वो बताते हैं मेरे पास एक आइडिया है। पता नहीं भाई किस आइडिया की बात कर रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि शायद उस मैच के अंदर एक स्पेशल गेस्ट रेफरी का उनका रोल हो सकता है या फिर किसी और बंदे को वो इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, पता नहीं क्या है। बट सीएम पंक का अभी आने वाले टाइम में एनएक्सटी में काफी कुछ रोल होने वाला है। अभी सीडब्ल्यू नेटवर्क के ऊपर भी जब जाएगी तो वहां से भी सीएम पंक की ऑलरेडी अपीयरेंस है। तो सीएम पंक वो बंदा सही में बन चुका है भाई, जो कि कह रहा है मैंने जितना कुछ भी सीखा है अब मैं वो तुमको सिखाऊंगा। मंडे नाइट रॉ की रेटिंग्स भाई कुछ ज्यादा ही बेकार आ गई है, मतलब बहुत ज्यादा ही बेकार आ गई। ये तो मेरे को विंस मैकमैहन के टाइम याद आ गए, क्योंकि 1.652 मिलियन से हफ्ते की रॉ की व्यूअरशिप 1.430 मिलियन व्यूअर्स पर आ चुकी है। अब मुझे नहीं पता इस समय कोई कंपटीशन चल रहा था या फिर क्या था, क्योंकि वहां पे कई बार ऐसा होता है कि एनएफएल वाई उनका फुटबॉल जो भी है वो चल रहा होता है, तो इस वजह से डब्ल्यू डब्ल्यू के नंबर्स कम आ जाते हैं। लेकिन 1.43 वाले नंबर ये थोड़े ऐसा लग रहा है ज़्यादा ही कम है। रेसलमेनिया में हमने Jey Uso versus Jimmy Uso का मैच देखा था और ये सिंगल्स मैच था। लोगों ने बहुत सारी एक्सपेक्टेशन लगाई थी, लेकिन आज भी बोला जाता है कि उतना मजा नहीं आया इस मैच को देखने में। बट ओरिजिनल डब्ल्यू डब्ल्यू का प्लान जे वर्सेस जिमी ऊसो के मैच को नहीं करने का था। मैं सोचता हूँ भाई हम तो कहाँ पिछले साल से ही ये सोच के बैठे थे कि मैच कंफर्म है, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू ने अपनी बुक्स में इसको कंफर्म नहीं किया था। वो गुंथर और जे ऊसो का मैच इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए वैसे प्लान कर रहे थे, लेकिन फिर उन्होंने सोचा कि चलो हम सैमी ज़ेन और गुंथर वाले मैच के आइडिया के साथ जाते, वरना जे ऊसो वो सुपरस्टार बनते पॉसिबली जो कि गुंथर को डीथ्रोन करते इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए। तो मेरे ख्याल से जे वर्सेस जिमी वाला ही सही प्लान था, बट अब कभी कभी लगता है इतना सही नहीं था, क्योंकि वो मैच है वो स्टोरी में वो उसका एंड कुछ वैसा नहीं हुआ। बट फिर भी भाई कार्ड के ऊपर तो है कि जे वर्सेस जिमी का मैच, बट अब जे ऊसो के पास जरूर मौका है, अगर उस टाइम नहीं जीते चैंपियनशिप तो अब मौका है। कल शाम वाली वीडियो में अच्छे से मैंने आपको बताया था मंडे नाइट रॉ के दो घंटे होने के बारे में, तो इसके बारे में रेसल वोट्स ने भी कुछ अपडेट दिए। वो कहते हैं कि जैसे हम सारे लोगों को इंटरनेट पे या फिर हम फैंस को पता चला कि मंडे नाइट रॉ दो घंटे की होने वाली है, बचे हुए जो भी रॉ के एपिसोड रहेंगे 2024 में, ऐसे ही ये लोगों के लिए भी वहां पर सरप्राइज था, किसी को कुछ पता नहीं था। और नेटफ्लिक्स पर जब मंडे नाइट रॉ आएगी तो मैं आपको बता रहा हूँ कि दो घंटे तीन घंटे इसको लेकर ऑलरेडी डिस्कशन चल रही है, पता नहीं है कि ये कितनी देर की होगी, वैसे ज़्यादा चांसेस है कि तीन घंटे की होंगी। लेकिन जैसे हम वेब सीरीज या फिर मूवीज देखते हैं जिसमें वेब सीरीज I think सही बोलना चाहिए क्योंकि इसमें एपिसोड्स होते हैं, कोई दो घंटे का होता है एपिसोड, कोई दो घंटा दस मिनट, कोई पंद्रह पंद्रह बीस मिनट तीस मिनट ऊपर नीचे होते रहता है। तो ऐसे ही मंडे नाइट रॉ के एपिसोड्स भी हो सकते हैं आने वाले, जो अभी डब्ल्यू डब्ल्यू के पास एक रेस्ट्रिक्शन थी तीन घंटे से ऊपर जाना ही नहीं है, क्योंकि एक शो के बाद दूसरा शो होता है केबल पर, आपको पता है टीवी में चीज़ें अलग होती हैं और ओटीटी ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर चीज़ें होती हैं, उसमें ऐसा नहीं है कि भाई लाइव फीड तो कितनी भी हो सकती है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू खुद देख सकती है कि उनको कहाँ पे कितना चाहिए भाई। तो ये कितना अटपटा हो जाएगा सोचो, पता नहीं अभी दो घंटे का तीन घंटे का, बट लग रहा है तीन घंटे का है, लेकिन दो घंटे का भी हो सकता है, वो धीरे धीरे समझ में आएगा और कुछ। लेकिन अगर मान लो तीन घंटे का शो है तो कोई रॉ का एपिसोड दो घंटा चालीस मिनट का है, कोई तीन घंटा दस मिनट का है, ऐसे कुछ वेरिएशन हो सकते हैं। बट फिर मैं सोच रहा हूँ कि चलो ये तो नेटफ्लिक्स की बात है, बाकी और कंट्रीज़ के अंदर तो अभी भी टीवी पर भी टीवी पर ही आएगी वो, तो फिर वो चीज़ कैसे मैनेज होने वाली है। तो ऐसा भी नहीं होगा कि कोई बहुत बड़ा चेंज है, मतलब चेंज इन द सेंस कि बहुत कोई टाइम का डिफरेंस रखेंगे, एक लिमिट होगी कि इससे ऊपर नहीं जा सकता, बाकी उसके अंदर अंदर कर दो, वो सही बात है। यार विंस का दिमाग देखो यार तुम, ये कुछ कुछ चीज़ें होती हैं जीनियस वाली जो कि आप तक पहुंचनी बहुत ज़रूरी है। और दिमाग क्या है, बुली रे ने इस बात को अपने पॉडकास्ट में रिवील किया कि हमेशा कैसे विंस मैकमैहन डब्ल्यू डब्ल्यू में जो मारने के हथियार होते थे उसको ऐसे बनाते थे जो कि घर पे ईजिली किसी के भी पास अवेलेबल ना हो, जैसे कि जो स्टील चेयर है या फिर जो कैंडो स्टिक है, जो टेबल है, मतलब समझ लो बहुत सारी चीज़ें हो सकती है जो बंदा जैसे पेन लेके या कुछ भी करके जो इजीली एक्सेस कर सके। बट उन्होंने उसका कंपैरिजन किया कि कैसे एईडब्ल्यू में जो जॉन मॉक्सली और ब्रायन डैनियलसन का हुआ कि वो जो बैग है, प्लास्टिक बैग है, उसको उन्होंने सिर पे पहना दिया था। तो डब्ल्यू डब्ल्यू इस चीज़ को हमेशा इसीलिए आज तक अवॉइड करती आई क्योंकि विंस मैकमैहन ये नहीं चाहता कि कोई बंदा सोचा भी उसने डब्ल्यू डब्ल्यू देख ली उधर जाके बोला अरे वाह यहाँ से भी प्लास्टिक बैग है इसको उठा के मैं कर लेता हूँ। तो ये सेफ साइड रखने के लिए विंस मैकमैहन ने ऐसा किया था कि उनकी कंपनी पर कोई भी नेगेटिव असर ना पड़े। सोचो कितना डीप में विंस मैकमैहन ने सोचा। अब हो सकता है शायद आपको अभी सुन के लग रहा है कि यार ऑब्वियस चीज तो है, समझने वाली बात है, लेकिन ये दिमाग में थॉट आना पहली बार वो डिफरेंट होता है। और विंस का माइंड तो भाई रहा ही तगड़ा है, चाहे वो बिजनेस बनाने के हिसाब से बात कर लें या फिर फिर उल्टी सीधी चीजों में भी, हर जगह ही। मतलब रोमन रेंस को अपने नए साथी मिलने वाले हैं और ये मैं Bloodline की बात नहीं कर रहा, ये अभी इस वीडियो की स्टार्ट में जो मैंने आपको NXT में क्या Bloodline ने जाके किया उसी से इस चीज़ का लिंक है। और जो Bloodline ने आके अटैक किया नेथन फ्रेजर और एक्सियोम के ऊपर, वो बोल रहे हैं कि वो रोमन रेंस की साइड ज्वाइन करने के लिए तैयार है। पता नहीं भाई out of out of nowhere ये चीज़ कहाँ से आ गई कि रोमन रेंस को Bloodline के बंदे नहीं लेकिन कोई और बंदे मिलेंगे। अब उसकी कहानी क्या है, नेथन फ्रेजर के अकाउंट से आप ये ट्वीट देख सकते हो जहां पर वो लिखते हैं कि फ्लेक्सियोम जो है अपनी सर्विसेज ऑफर करना चाहते हैं टू द ट्राइबल चीफ, और उसके बाद अगली लाइन में उन्होंने लिखा दी ओरिजिनल वन, यानी कि वो ओरिजिनल ट्राइबल चीफ ओटीसी की बात कर रहे हैं, ना कि सोलो सिकोवा की। तो अब क्योंकि उनके ऊपर अटैक हुआ है और Bloodline के पंगे रोमन रेंस से हैं, तो रोमन रेंस को अपनी सर्विसेज देने के लिए जो नेथन फ्रेजर और एक्सियोम है वो इस पॉइंट पर तैयार हैं। अब देखो आपको पता है सोशल मीडिया पर जो डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर चीज़ें होती हैं, ऐसा नहीं है कि वो बस ऐ वहीं हो जाती हैं, कई बार होती भी हैं, लेकिन कई बार ऐसे भी होता है कि वो चीज़ की ही इसलिए गई है ताकि उसको फिर वो स्टोरी लाइन के अंदर यूज़ कर सके। तो क्या ये एंगल होने वाला है कि Bloodline के रीयूनियन से पहले कुछ ऐसे एंगल में हमको दिखें जब रोमन रेंस NXT की टैग टीम के साथ पेयर करें और फिर वो Bloodline के अगेंस्ट जाएं, क्योंकि Bloodline वहां पे जाके तो उनको तोड़ा, तो वो तो अपनी स्टोरी वहां से चलाएंगे ही, तो इधर फिर रोमन रेंस भी शायद उस स्टोरी लाइन में घुस के उसका बेनिफिट ले सकते हैं। भाई अभी अभी क्योंकि ये हुआ है, मेरे को अभी प्रोसेस भी नहीं हो रहा कि रोमन रेंस किसी उन बंदों के साथ ज्वाइन करने वाले हैं जो कि Bloodline का पार्ट नहीं और वो फिर बैड Bloodline के अगेंस्ट जाएंगे, तो ये थोड़ा सा अटपटा है। बाकी आप बताओ आप इस स्टोरी लाइन को देखने में कितना इंटरेस्टेड हो।
ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी और मस्त वीडियोस के लिए, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।